बैनली बहुत ही शानदार बाइक बनाने वाली कम्पनी है और हाल ही में कम्पनी ने अपनी TRK 251 Adventure Tour बाइक को इटली के मिलान शहर में हो रही EICMA बाइक शो के दोरान सभी के जामने रखा है आज हम आपको इसी बाइक के बारे में बताने वाले हैं पर अगर आप यहां नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल NJ Hindi को सब्सक्राइब करके बेल का आइकान जरूर दबा दीजे ताकि आप हमारे कोई भी आटो न्यूस मिसना करें बात करें इस बाइक की तो ये एक वाटर लीडर एडवेंचर टूर बाइक है जिसमें कमपनी ने 249 CC का लिक्विट कूल सिंगल सिलेंडर इंजन दिया है इस इंजन से बाइक को 25.83 BHP की पावर के साथ ही 21.2 न्यूटन मीटर का टार भी मिलेगा कमपनी ने बैनले टी आर के 251 में स्टील ट्यू फ्रेम दी है और इसके सस्पेंशन को शांदार बनाने के लिए अगले पही में 41 मिली लीटर का अपसाइड डाउन फोर्प है और पिछले पही में 51 मिली लीटर के स्विंग आर्म और सेंटरल शॉक अब्जॉर्बर दिये हुए है साथ ही ब्रेकिंग को बढ़िया बनाने के लिए पिछले पही में 280 मिलीमीटर का सिंगल फ्लोटिंग डिस्क है और पिछले पहिये में 240 mm की डिस्क के साथ ही सिंगल पिस्टन कैपिलर भी दिया हुआ है खबरों की माने तो बैनली इस गाड़ी को 2019 तक वेश्विक बाजार में लॉंच करेगी लेकिन ये गाड़ी भारत कब आएगी इस बारे में अभी कुछ पता नहीं है लेकिन एक बात तैह है कि जब भी ये गाड़ी भारत आएगी तब इसकी कीमत 2,30,000 रुपे से शुरू होगी अब आप हमें बताईए कि ये गाड़ी आपको कैसी लगी और उसके साथ ही हमारे वीडियो को लाइक और शेर जरूर करिए धन्यवार